हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है रीना सैनी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल gkGyan विद्या। आज मैं आपके लिए साइंस के रेलवे ग्रुप ग्रुप डी और ntpc एंड दिल्ली पुलिस, जो कि भौतिक विज्ञान से ऊष्मा ऊष्मा के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आई हूँ, जो कि एग्ज़ाम में अति महत्वपूर्ण होंगे, एग्ज़ाम में अति महत्वपूर्ण होंगे। तो क्वेश्चन करते हैं हम और देखते हैं किस टाइप के क्वेश्चन हमारे एग्ज़ाम में आते हैं जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू से चलते हैं और देखते हैं। यह नोट्स मैंने खुद बनाए हैं और अच्छे लगे तो मेरी वीडियो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और मेरी वीडियो को लाइक करें व शेयर करें। ट्वेंटी टू क्वेश्चन है, वस्तु को गर्म करने पर उसके अणुओं, वस्तु को गर्म करने पर उसके अणुओं, ऑप्शन नंबर ए की चाल बढ़ जाएगी, ऑप्शन नंबर बी की ऊर्जा कम हो जाएगी, ऑप्शन नंबर सी का भार बढ़ जाएगा और ऑप्शन नंबर डी है का भार घट जाएगा। अगर जो हम किसी वस्तु को गर्म करने करेंगे तो उसकी चाल अवश्य ही बढ़ेगी, तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, देखते हैं क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन। किसी वस्तु का ताप उस किसका सूचक है? ऑप्शन नंबर ए उसके अणुओं की कुल ऊर्जा का, ऑप्शन नंबर बी उसके अणुओं की औसत ऊर्जा का, ऑप्शन नंबर सी है इसमें उसके अणुओं की कुल वेग का, ऑप्शन नंबर डी उसके अणुओं के औसत गतिज ऊर्जा का। तो किसी वस्तु का ताप उस जो सूचक होता है वो होता है उसके अणुओं के औसत गतिज ऊर्जा का। ऑप्शन नंबर डी जो हमारा सही हो जाएगा बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किस वस्तु के ताप में वृद्धि का अर्थ वस्तु की ऑप्शन नंबर ए गतिज ऊर्जा बढ़ गई है, बढ़ गई है, स्थितिज ऊर्जा बढ़ गई है, आंतरिक ऊर्जा बढ़ गई है, उसमें ऊर्जा बढ़ गई है। किस वस्तु के ताप में वृद्धि का अर्थ है? ये option question number four twenty four का आंसर है उसमें गतिज ऊर्जा बढ़ गई है, तो इसका ऑप्शन नंबर डी जो है हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जब किसी वस्तु को ठंडा किया जा जाता है तब उसके अणुओं की अणुओं की जो होती है चा, की चाल घट जाती है, की चाल घट जाती है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा हमारा। जब किसी वस्तु को ठंडा किया जाता है उसके अणुओं की चाल घट जाती है, यानी वस्तु सिकुड़ जाती है और उसकी चाल में घटना, वो अपनी चाल में घटना प्रारंभ कर देती है और चाल घट जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊष्मा यानी हीट एक प्रकार की ऊर्जा है जिसे कार्य में बढ़ाया जा सकता है। इसका प्रत्यक्ष परिणाम सबसे पहले किसने किया? ये हमारे साइंटिस्ट थे रमफोर्ड ने इसका सर्वप्रथम प्रत्यक्ष परिणाम किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में पिघलाकर घिसकर पिघला दिया? यह है हमारे डेवी, ऑप्शन नंबर सी। बर्फ के दो टुकड़े को घिसकर पिघला दिया जो है ऑप्शन नंबर सी डेवी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सही है? Option number A W upon Q is equal to J, B W Guna Q, ये option number option number C W Q upon W is equal to J, ये भी गलत है, बी भी गलत है, डी है J upon Q is equal to W, ये भी गलत है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा W upon Q is equal to J, जो हमारा सही ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा ऊष्मा का यूनिट है? निम्नलिखित में से कौन सा ऊष्मा का यूनिट का यूनिट है? तो इसका ऑप्शन नंबर ए जो है हमारा सही आ जाएगा, जूल जो है ऊष्मा का यूनिट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताप का एसआई मात्रक क्या है? ताप का एसआई मात्रक केल्विन होता है। ये सभी को पता होगा कि एक ताप का एसआई मात्रक केल्विन होता है। एक किलो कैलोरी ऊष्मा का मान क्या है? क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, एक किलो कैलोरी ऊष्मा का मान जो होता है फोर पॉइंट टू गुना दस की पावर तीन जूल। ऑप्शन नंबर सी सही होगा हमारा। थर्टी थ्री क्वेश्चन है, बर्फ पर दाब बढ़ाने से उसका गलनांक ऑप्शन नंबर ए घट जाएगा, ऑप्शन नंबर बी बढ़ जाएगा, सी अपरिवर्तित रहेगा, डी शून्य हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बर्फ पर दाब बढ़ाने से उसका गलनांक घट जाएगा, ऑप्शन नंबर ए जो है सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, द्रव तापमापी की अपेक्षा गैस तापमापी अधिक संवेदी होता है क्योंकि गैस ऑप्शन नंबर ए है द्रव से हल्की होती है, ऑप्शन नंबर बी द्रव की अपेक्षा अधिक प्रसार करती है, ऑप्शन नंबर सी सरलता से प्राप्त की जा सकती है, ऑप्शन नंबर डी अपनी अवस्था आसानी से नहीं बढ़ाती। तो इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही, द्रव की अपेक्षा अधिक प्रसार करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा थर्टी फाइव क्वेश्चन है, अत्यधिक ऊंचे तापों की माप की जाती है, किस चीज़ से की जाती है ये? ये होती है तापयुग तापयुग्म तापमापी से। क्वेश्चन ऑप्शन नंबर बी जो होगा हमारा सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सेवन, पूर्ण विकिरण उत्ताप उत्तापमापी किस सिद्धांत पर आधारित है? ये आधारित है हमारा स्टीफन के नियम पर, स्टीफन के नियम पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकिरण पायरोमीटर से कितना तापक्रम नापा जाता है? कितना तापक्रम मापा जाता है? इसका ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, सूर्य का ताप मापा जाता है। इसका ऑप्शन नंबर सी जो हमारा होगा सही, पायो पायरोमीटर तापमापी द्वारा, पायरोमीटर तापमापी द्वारा, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। फोर्टी वन क्वेश्चन है, सेल्सियस मापक्रम पर जल के क्वथनांक तथा हिमकांक होते हैं क्रमशः, ऑप्शन नंबर बी होगा इसका सही, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तथा zero degree Celsius. Forty two question है, ताप के सेल्सियस पैमाने पर परम शून्य ताप होता है। ऑप्शन नंबर ए है zero degree Celsius, option number B है बत्तीस degree Celsius, option number C सौ डिग्री सेल्सियस और ऑप्शन नंबर डी है हमारा माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कितना तापमान होने पर पाठ्य पाठ्यांक सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमापियों में एक ही होंगे? ये होंगे हमारे option number A minus forty degree पर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, न्यूनतम संभव ताप है, ये होगा ऑप्शन नंबर ए माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस पर, B zero degree Celsius, C minus तीन सौ degree Celsius, D one degree Celsius. इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ़ारेनहाइट स्केल पर किसी वस्तु का ताप 212 डिग्री एफ, एफ यानी कि फ़ारेनहाइट है सेल्सियस पैमाने पर उस वस्तु का ताप होगा। ऑप्शन नंबर ए माइनस बत्तीस डिग्री सेल्सियस, ये गलत है। ऑप्शन नंबर बी चालीस डिग्री सेल्सियस, ये भी गलत है। ऑप्शन नंबर सी डी हाँ सौ डिग्री सेल्सियस, जो ऑप्शन नंबर सी है वो हमारा सही होगा। ये उच्च उच्चतम ये उच्चतम बिंदु पर हमारा बनता है जो सेल्सियस पैमाने पर उस वस्तु का ताप होगा जो फॉरेन फ़ारेनहाइट स्केल पर किसी वस्तु का 212 एफ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है, सेल्सियस पैमाने पर का zero degree Celsius Fahrenheit scale के कितने डिग्री के बराबर होता है? ये हमारा होता है थर्टी टू डिग्री के बराबर, थर्टी टू डिग्री के बराबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर का तापमान अट्ठानवे पॉइंट सिक्स एफ होता है, सेल्सियस स्केल पर यह कितना होगा? यह होगा हमारा सैंतीस डिग्री सेल्सियस पे। दिल्ली में जल का क्वथनांक सौ डिग्री है तो मसूरी में जल का का तापमान क्या होगा? तो ये मसूरी में होगा सौ डिग्री सेल्सियस से कम, option number B. Next question है फोर्टी नाइन क्वेश्चन, किसी मनुष्य के शरीर का सामान्य तापक्रम क्या होता है? इसका आंसर है हमारा option number A ninety eight degree F. Fifty question है, तप्त जल के थैलों में जल का प्रयोग किया जाता है क्योंकि क्योंकि ऑप्शन नंबर सी जो इसका सही होगा, विशिष्ट कि इसकी विशिष्ट ऊष्मा अधिक होती है। ऑप्शन नंबर सी इसकी विशिष्ट ऊष्मा अधिक होती है। तो ये हमारे साइंस के तीस प्रश्न थे जो कि हमारे भौतिक विज्ञान के ऊष्मा चैप्टर से मैंने कराए हैं। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।